मेरे चार फ्रेंड्स का UPSC क्लियर हुआ और वो मेंस के लिए जो उन सा मैटीरियल पढ़ते थे वो मैं तुम्हें अभी बताऊंगा तुम्हें इस चीज का रियलाइस तो हो गया होगा कि जो हम स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ते हैं लाइक फॉर एक्जामपल लक्षमी कांत वो मेंस के लिए इनफ नहीं है तो मार्केट में जो मेंस के लिए तीन चार सोर्से अवेलेबल हैं उन पर हम डिसकेशन करते हैं कि कौन सा तुमारे लिए बढ़िया रहेगा और जादा तर टोपस और सीनियस कौन सा पढ़ते हैं तो इसमें से बैस्ट कौन सा होगा तुमारे लिए उस पर डिसकेशन करते हैं सबसे पहले बात करते हैं वाजी राम एन रवी की प्रुबैबल करके मैगजीन साती है दो करीब 400-400 पेज की एक मैगजीन होती है वो तो टोटल करके वो करीब 900 पेज के आसपास हो जाती है तो वा करन्ट अफेस होके तुमारे मोटे-मोटे साल डेढ़ साल सबसाल के आसपास की जो चीज़े होती है वो और दूसरी साइट कंटेंप्रेरी अफेस तुमारे चले जाते पांच-दस-पंदरा-बीस साल के पीछे की बी चीज़ों जो होती है वहाँ तक भी और चीज़े कवर कर लेते हैं कई बार तो आजी राम वाली में तुम्हें 80-85% करंट अफेस मिलेंगे 15-20% वो contemporary affairs की भी चीज़े डालते हैं और वो बहुत जादा topics कवर करते हैं काफी बलकी होती है उनकी दो magazines होती हैं उनमें ही वो अलग-अलग subjects डालके देते हैं फिर आते हैं हमारी PW की परहार अब परहार वालों का सीन क्या है ये contemporary affairs भी बहुत जादा डालते हैं static पार्ट भी काफी जादा डालते हैं और साथ में इनकी कोशिश रहती है कि वो magazine जादा बलकी भी नहों मतलब इतना सब कुछ डालने के बाद obviously pages काफी जादा बढ़ जाएंगे और इस चकर में इनका current affairs का जो portion होता है magazine में वो थोड़ा कम पड़ जाता है वो अच्छे से cover नहीं हो पाता मेंस के लिए ये contemporary यो static भी काफी जादा भर देते हो उसमें तो ये तो मैं recommend नहीं करूँगा तुम्हें अब बात करते हैं मेंस 365 की ये है तुमारी current affairs की बस साल सबासाल maximum इतना ही होता है इसमें पांचे स और facts वगरा भी दियो होता है अलग से तो जादा तर जो seniors हैं या फिर जिन्होंने clear भी किया है या फिर जो मेरे friends से जिन्होंने clear किया वो सारे में 365 ही पढ़ते हैं क्योंकि जो तुमारा static part और contemporary affairs वाला जो scene है वो तुम किताब में अपना पढ़ लेते हो lectures में पढ़ लेते ह तो तुमारा main target होता है कि इन magazine से current affairs वाला जो मुद्दा होता वो उठाके अपने answers में value edition कर लें तो उसके लिए main 365 काफी ज्यादा सही लगती है और यह main 365 ना subject wise आती है पॉलेटी, governance की, international relations की, society की, ethics की अलग-अलग करके GS1 के जो subjects है हिस्ट्री या फिर जोगरफी हो गया उसके main 365 नहीं आती इसकी PDF इंदी और English medium में free में available होती है तुम्हें इनका printout निकलवाना है, printout निकलवालो या फिर main 365 का तुम्हें link भी मिल रहा होगा Amazon या flip card का देख लेना, वहां से मंगवानी है, वहां से मंगवाओ, तुमारी मर्जी है और देखो जब भी यह पढ़ो main 365 इन्हें रट ले सबसे ज़्यादा खतरनाक वही होते हैं exam में trust me, और उनका experience इतना हो चुका है, उन पर time इतना था कि वह बहुत सारी चीजे रट गए, देखो 3 गंटे में तुम्हें 20 questions निप्टाने हैं, तो वहां पे तुम सोचने पे ज़्यादा time नहीं दे सकते, rank 1 अदित्या श्रीवास